आपका स्वागत है। कुदरत ने चौतरफा अटैक किया है। Kerala में कायनात का कहर थमने का नाम नहीं ले रहा। कुदरत ने केदार में भी कहर बरपाया है। बादल फाड़ बारिश में 300 से ज्यादा लोग रास्तों में फंस गए हैं। अब रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है। भारी संख्या में लोगों के फंसे होने से प्रशासन अलर्ट मोड पर है। रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए पूरी ताकत प्रशासन ने झोंक दी है। पहाड़ों ने केदार और Kerala में तांडव मचाया तो समतल इलाकों में नदियां जो है इस वक्त उफान पर हैं। शहर के शहर डूबे हुए नजर आ रहे हैं। ग्रामीण इलाकों में जल तांडव देखने को मिल रहा है। ग्राउंड जीरो से एक्सक्लूसिव रिपोर्ट दिखाते हैं, देखिए जरा।
कुदरत के तांडव ने इंसानी बस्तियों पर ऐसा कहर बरपाया है कि चारों तरफ त्राहिमाम है। फटते बादल और जानलेवा सैलाब ने सैकड़ों जिंदगियों को लील लिया। जल प्रलय क्या होता है, कैसे आपदा इंसान को घुटनों के बल खड़ा कर देती है, उसकी तस्वीरें हैं ये। कुदरत के कहर के बीच इंसानी जानों को बचाने की कवायदें कैमरों में कैद हो रही हैं। Times now Navbharat आज आपको कुदरत के कहर की ऐसी ही तस्वीरें दिखाने जा रहा है जो रूह कपाने वाली। ये Kedarnath की तस्वीरें हैं। तबाही के बाद इलाकों में बुरी तरह इंसानी जानें फंसी हुई। शासन प्रशासन लगातार हेलीकॉप्टर के जरिए रेस्क्यू ऑपरेशन कर रहा है।
तीर्थ यात्रियों को निकालने का काम किया जा रहा है। जगह जगह जो तीर्थ यात्री फंसे हुए हैं उनको निकालने के यहाँ पे प्रशासन की ओर से प्रयास किया जा रहा है।
संवाददाता रोहित डिमरी रेस्क्यू टीम के साथ है।
3 से 4 हेलीकॉप्टर की मदद से यहाँ पर पीरबासा, लिंचोली और के साथ ही भीमबली में।
आसमान से दिखाई देने वाली आफत जमीन पर उतरती है तो और भयानक दिखाई देने लगती है। ये देखिए,
इस समय हम मौजूद हैं गौरीकुंड को जाने वाले उस वैकल्पिक रास्ते से, जहां एनडीआरएफ के जवान लगातार जद्दोजहद कर रहे हैं, लोगों को बचा कर रहे हैं। देखिए किस तरह से क्या स्थिति है, आप खुद अंदाजा लगा लीजिए कितनी मुश्किल भरा ये सफर है। और लगातार हम लोग आपको ग्राउंड जीरो से दिखा रहे हैं कि स्थिति कितनी भयावह है। और इस रेस्क्यू के पीछे जो एनडीआरएफ के जवान हैं लगातार मशक्कत कर रहे हैं लोगों को बचाने के लिए। अभी तक कितने लोग आ चुके होंगे?
7000 समथिंग।
7000 इसी रास्ते से आप लोगों ने निकाला है।
जी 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 जी।
देखिए 7000 से समथिंग जो गणना बताई जा रही है वो बेहद ज्यादा खतरनाक है। बेहद खतरनाक तस्वीरें देख पा रहे हैं आप। अभी मेरा भी पैर फिसला और न जाने कितने लोग, 7000 से ज्यादा लोग यहाँ से निकल चुके हैं। और आप अंदाजा लगाइए कि जो तस्वीरें हैं बेहद खतरनाक हैं, बेहद डरावनी हैं।
सोनप्रयाग की तस्वीरें हैं ये। सैकड़ों लोग कुदरत के कहर में फंसे हुए और अपनी जान की सुरक्षा के लिए बारी का इंतजार कर रहे हैं। लोगों को रेस्क्यू करने के लिए सेना के जवान जी जान लगाए हुए हैं। घने जंगल, पथरीली जमीन और बड़ी बड़ी चट्टानों के बीच फंसी जिंदगियां। कितना मुश्किल है लोगों को इन हालातों से बाहर निकालना, ये तस्वीरों को देखकर अंदाजा लगाया जा सकता है। बादल फटने के बाद ये नदी इतना रौद्र रूप ले लेती है कि इंसान क्या, सारी इंसानी बस्ती को बहा कर ले जाती है। पहाड़ हैं तो पत्थर हैं, पानी के तेज बहाव में यही पत्थर तबाही की सबसे बड़ी वजह बनते हैं। बादलों ने थोड़ी सांस ली है तो सेना के जवान नदियों की धाराओं के बीच से बड़े बड़े इन पत्थरों को हटाने का काम कर रहे हैं। साथ ही कोशिश की जा रही है कि बहाव के साथ आई मिट्टी को नदी के रास्ते से हटा दिया जाए ताकि नदी अपने वेग को नियंत्रित कर सके। नदी के उस पार भी लोग फंसे हुए हैं, उन्हें इस नदी को पार कराकर इधर लाना है। सेना ने बाकायदा क्रेन को नदी में उतारा है और क्रेन से चट्टानों को हटाकर एक पुल बनाकर पार कराने की कोशिश की जा रही है। हिमाचल के रामपुर में सहज गांव में बादल फटने के बाद कई घरों का नामो निशान मिट गया। करीब 35 लोग अभी भी लापता बताए जा रहे हैं, जिनकी तलाश में एनडीआरएफ और सेना का सर्च ऑपरेशन जारी। तो वहीं रेस्क्यू टीमें जान की बाजी लगाकर लोगों की जिंदगी बचा रही है। एक छोटे से बच्चे के रेस्क्यू की तस्वीरें दिखाते हैं आप, जिसे Times Now Navbharat ने अपने कैमरे में कैद किया है।
आप मेरे पीछे जो जगह देख रहे हैं ये वही जगह है जहां से बादल फटा था और करीब कई घर यहां से बहते हुए चले गए। बहुत से लोग ऐसे हैं जिनकी डेड बॉडी अभी तक नहीं मिली है, जो लोग लापता हैं, 30 से 35 लोग लापता बताए जा रहे हैं। लेकिन जिनको भी बचाया जा सकता है उनको बचाने की कैसी कोशिश की जा रही है, तो वो एक तस्वीर यहां पर मैं आपको दिखाता हूं। बेहद मार्मिक क्षण Times Now Navbharat के इस कैमरे में आप देख रहे हैं ये एक्सक्लूसिव फुटेज, जहां पर आप देखिए कि एनडीआरएफ की team, national disaster response force की टीम कैसे एक छोटी सी बच्ची का रेस्क्यू कर रही है। आप देखिए एक छोटे से बच्चे को कैसे रेस्क्यू किया जा रहा है जो कि विषम परिस्थितियों में फंस गया था, उसका परिवार उसका इंतजार कर रहा है और एक छोटे से बच्चे को कैसे रेस्क्यू किया जा रहा है। यहां पर आप देखिए सारे सेफ्टी गियर्स यहां पर पहनाए जा रहे हैं, क्योंकि एक छोटे से बच्चे की बात है, ये एक साल के बच्चे की बात है, तो कहीं कोई गड़बड़ी ना हो, कि जान पर किसी तरह का खतरा ना हो, तो एनडीआरएफ की टीम हर एक बात का ध्यान रख रही है। सेफ्टी गियर्स पहनाए जा रहे हैं और साथ ही एनडीआरएफ के जवान खुद उस बच्ची को इस उफनती हुई नदी को पार कराएंगे। आप देखिए, सोचिए, ये NDRF के जवान कैसे अदम्य साहस का परिचय देते हैं।
जुलाई खत्म होते होते लग रहा था कि अब बादल कुछ नरमी दिखाएंगे, लेकिन अचानक ही बादलों ने अपना गुस्सा दिखाया और तबाही का मंजर खड़ा कर दिया। गंगोत्री को देखिए कैसे उफान पर है। इस उफान में भगीरथ शिला आरती स्थल बह गया, जहां गंगा आरती होती है। गंगा की ये नाराजगी और कितनी इंसानी बस्तियों पर कहर बरपाएगी, इसका कुछ पता नहीं। मनाली में अंजनी महादेव के पास पागल नाले में बादल फटने से आए उफान के चलते सैकड़ों बड़े बड़े पत्थर हाईवे पर आके गिरे। लोगों का कहना है कि कुछ ही मिनट में इस हाईवे पर पत्थरों ने अपना कब्जा जमा लिया। बड़े बड़े पत्थर गिरने से व्यास नदी पर बना पुल भी तबाह हो गया।
अहिल्या जी हैं, वो बता रही हैं कि ये सड़क पर भी पत्थर थे और ये सड़क पूरी तरीके से बंद हो गई थी। दोनों तरफ, बाईं तरफ भी आप देखेंगे बड़े बड़े पत्थर हैं, बोल्डर्स हैं, और दाहिनी तरफ भी पत्थर हैं। ये सड़क ब्लॉक हो गई थी। और आप देखिए कि बारिश क्या कर सकती है, नेचर क्या कर सकती है। और जब त्रासदी आती है तो उसकी कोई सीमा नहीं होती है। वो कितना भी नुकसान कर सकती है, वो कुछ भी अपने साथ बहा कर ले जा सकती है, वो किसी भी चट्टान को गिरा सकती है। और ये नज़ारा आप देखिए किस तरह की तस्वीरें यहाँ पर हैं, जब इतने बड़े बड़े पत्थर, चट्टानें टूटकर नीचे सड़क की तरफ आ गई हैं।
ये है कुदरत के कहर की तस्वीरें। 2 दिन पहले तक यहाँ कोई पत्थर नहीं था, लेकिन बादल फटने के बाद एक बार में ही यहाँ पत्थरों और चट्टानों का अंबार लग गया। ये पत्थर नहीं, चलते फिरते बम हैं। इंसान चपेट में आए तो और घर चपेट में आए तो बर्बादी की लकीर खींच देते हैं। बस गनीमत ये रही कि ये पत्थर लोगों के घरों तक नहीं पहुंचे। उत्तराखंड हो या हिमाचल प्रदेश, बादल फाड़ तबाही के बाद पहाड़ों से बरसे पत्थरों ने कई जिंदगियां ले ली। उत्तर से लेकर दक्षिण तक और पूरब से लेकर पश्चिम तक हाहाकार मचा हुआ है। केदार की तबाही देखी आपने, कयामत झेल रहा अब Kerala भी देखिए। wayanad की भयानक त्रासदी के बीच Rescue की इस तस्वीर ने पूरी दुनिया का ध्यान अपनी ओर खींच लिया। सोशल मीडिया पर वायरल इस तस्वीर को बहादुरी की मिसाल के तौर पर खूब सराहा जा रहा है। अट्टामाला के जंगलों में तकरीबन 8 घंटे की जद्दोजहद भरी यात्रा के बाद एक आदिवासी परिवार को कलपेट्टा वन रेंज के अधिकारी के हशीश और उनकी टीम ने Rescue किया है।
यह आदिवासी परिवार एक पहाड़ी की चोटी पर फंस गया था। खास बात यह कि इस परिवार में 4 छोटे छोटे मासूम बच्चे शामिल थे, इसीलिए ये और भी खतरनाक रेस्क्यू ऑपरेशन हो गया। बताया जा रहा है ये परिवार पनिया समुदाय का है, जो पहाड़ी की चोटी पर एक गुफा के अंदर फंसा हुआ था। Kerala के सीएम ने वन विभाग के इस बहादुरी की जमकर तारीफ की है और इस तस्वीर को सोशल मीडिया के एक्स हैंडल पर शेयर किया है और लिखा कि भूस्खलन प्रभावित wayanad में हमारे साहसी वन अधिकारियों द्वारा 8 घंटे के अथक प्रयास के बाद एक सुदूर आदिवासी बस्ती से 6 अनमोल जिंदगियां बचाई गईं। उनकी वीरता हमें याद दिलाती है कि Kerala का लचीलापन सबसे अंधेरे समय में भी चमकता है। आशा में एकजुट होकर हम पुनर्निर्माण करेंगे और मजबूत होकर उभरेंगे। हालात देखकर लग रहा है जल प्रलय की आगोश में पूरा हिंदुस्तान है। भारी बारिश के बाद उफनते नाले ने ऐसी मुश्किल लाई कि एक गर्भवती महिला की जान पर बनाई। तस्वीरें देखिए, ये मडियादों के पास लमती नाले की तस्वीरें हैं। नाले के इस पार पाटन गांव है और नाले के उस पार हटा तहसील है। इस गांव को पार करके तहसील जाने के लिए इस नाले को पार करना जरूरी है, लेकिन नाला अपने पूरे उफान पर है। पानी की धार इतनी तेज है कि जोखिम लेना जिंदगी को खतरे में डालने के बराबर है। अब ये गर्भवती महिला क्या करे? लेबर पेन से महिला परेशान है। कुछ महिलाएं साथ हैं, लेकिन सिवाय इंतजार के इनके हाथ कुछ भी नहीं। कब पानी उतरेगा और कब ये महिला इस नाले को पार करके अपने इलाज के लिए अस्पताल पहुंचेगी, भगवान ही मालिक है। शासन प्रशासन को इस तस्वीर को देखना चाहिए, क्योंकि बताया जा रहा है कि इस नाले पर पुल के निर्माण के लिए कई दरख्वास्त लगाई जा चुकी है, लेकिन कोई ध्यान नहीं दिया गया। छत्तीसगढ़ में लगातार हो रही बारिश की वजह से नदी नाले उफान पर है। छत्तीसगढ़ के कबीरधाम जिले से आई कुछ तस्वीरें डराने वाली तस्वीरें देखिए। उफनते नाले को पार करने के लिए कांवड़िए अपनी जान को जोखिम में डालकर इस पुल को पार कर रहे हैं। ऐसी तस्वीरें कई बार देखने को मिली हैं कि पानी का स्तर अचानक से बढ़ा और लोग काल के गाल में समा गए। यहां भी जिला प्रशासन हिदायत दे चुका है, लेकिन बावजूद इसके लोग अपनी जान को जोखिम में डालकर पुल पार कर रहे हैं।
अब आइए बिहार। बिहार में नालंदा में लोकाइन नदी का बांध टूटने से आसपास के इलाकों में तबाही ने दस्तक दे दी। पूरे इलाके पर बाढ़ का संकट गहरा गया है। खासकर निचले इलाकों में नदी का पानी घुस गया है। इंसानी बस्तियां जलमग्न हो चुकी हैं। दरअसल झारखंड के डैम से पानी छोड़ने के बाद हिलसा और कराय परसुराय प्रखंड के गांव बाढ़ की मुश्किल में फंसे हुए हैं। गांव पर आफत आई तो जिलाधिकारी मौके पर पहुंचे। जो जानकारी मिल रही है उसके मुताबिक तकरीबन 70 घरों में पानी घुस गया है, जिसमें 78 परिवार के 605 सदस्य प्रभावित हुए हैं, जिसके लिए राहत शिविर की व्यवस्था की गई है।
नियंत्रण की टीम काम कर रही है, ब्रिज को ख़त्म कर रही है और मंडाच में कुछ घरों में पानी घुसा है तो वहाँ हम लोग राहत शिविर चला रहे हैं, पशु कैंप शिविर चला रहे हैं, स्वास्थ्य शिविर भी चला रहे हैं।
अभी तक प्रशासनिक के द्वारा क्या क्या व्यवस्था किया गया है?
कुछ भी नहीं है प्रशासन के तरफ से हुआ है।
आए हुए हैं, देखे हुए हैं?
आए हुए हैं सीओ और बीपीआरओ सर आए हुए हैं।
अच्छा, प्रशासन की तरफ से क्या क्या व्यवस्था किया गया है?
हाँ, प्रशासन की तरफ से अभी तो कोई व्यवस्था नहीं है भाई, कोई तो बोला ना बक्कू है।